कहानी मा का हरदय जानवर भी प्रेम से प्रभावित होते हैं वो एक गाय थी, नाम उसका नंदा था चांदी के समान उसकी श्वेत सिंगें थी भुला मुख मंडल था, बड़ी-बड़ी आखें थी सुडौल शरीर था, बोलती थी तो ऐसा लगता था मानो उसके हरदय में मधु का सागर भरा हो नंदा ने दो-तीन दिन पूर्व बचड़े को जन्म दिया था बचड़ा भी उसी के समान सुन्दर था नंदा बड़े प्यार से उसे चाड़ती थी, उसे दुलारती थी प्रभात का समय था, सूरे की किरने निकलाई थी नंदा जब वन में एक सरूवर के किनारे हरी हरी घास चरने लगी तो सिंग से उसका सामना हुआ, सिंग को देखते ही नंदा उदास हो गई उसकी आँखों से आंसूं की धारा बेहने लगी सिंग नंदा की आँखों से आंसूं की धारा बेहते हुए देखकर बोला वनराज आप मुझे आवश्य खाईए, मैं मरने से डरती नहीं हूँ, सच बात तो ये है कि मैं दो दिन पहले ही एक बच्छडे को मैंने जन्म दिया है, मैं उससे कहे आई हूँ, लोटकर तुम्हें दूद पिलाऊंगी, वो मेरा रास्ता देखता होगा, सिंग बोला, तो मै मैं क्या करूँ, मुझे भी जोर से भूक लग रही है, दो तिन दिनों के बाद आज आहार मिला है, मैं तुम्हें छोड नहीं सकता, नंदा से सकती हुई बोली, बिल्कुल न छोड़िये, पर मेरी एक प्राठना सुन लीजे, मैं बच्छडे से कहे आई हूँ कि लोटकर त आती हो, आसु बहा कर मुझे धोखे में डालना चाहती हो, मैं तुम्हारे धोखे में आने वाला नहीं, नंदा बोली, वनराज, मैं आपको धोखे में डालना नहीं चाहती, मैं सच कह रही हूँ, थोड़ी देर के लिए मुझे जाने दीजे, विश्वास कीजे, मैं न होगा कि एक दिन भोजन और नहीं मिलेगा, मर तो जाओंगा नहीं, पर एक सबक अवश्य मिल जाएगा, सिंग बोला, अच्छा यही सही, जाओ, अपने बच्छडे को दूद पिला आओ, पर याद रखना, लोट कर नहीं आओगी, तो ठीक नहीं होगा, सिंग ने नंद क्यों रही हो, नंदा ने बच्छडे को पूरी कहानी सुना दी, उसने कहा, बेटा, तुम्हें दूद पिला कर मुझे सिंग के पास जाना होगा, जितना जी चाहे आज दूद पीलो, इसके बाद मैं फिर कभी तुम्हें दूद नहीं पिलाऊंगी, बच्छडे ने दूद पिना छोड़ दिया, उसने कहा, मा, मैं भी तुम्हारे साथ सिंग के पास चलूँगा, तुम्हारे साथ ही साथ मैं भी मरूँगा, किन्तु नंदा बच्छडे को साथ नहीं ले गई, उसने उसे समझा बुझा कर दूसरी गाए के सुपोर्ट कर दिया, वो स्वयम अकेली स सिंग के पास गई, किन्तु बच्छडा अपने को रोक नहीं सका, वो भी बाँ बाँ करता हुआ, गाए के पीछे पीछे दोड़ पड़ा और सिंग के सामने गाए के पास जाकर खड़ा हो गया, नंदा करुन स्वर में बोली, वन्राज, मैं आ गई, मुझे खाकर अपनी ख शुदा शांत कीजिए, पर प्रातना है, मेरे बच्छडे को न खाईएगा, बच्छडा बोला, वन्राज, मेरी मा को छोड़ दीजिए, और मुझे खाकर अपनी खुदा शांत कीजिए, मा और बेटे के प्रेम को देखकर सिंग सन्नाटे में आ गया, वो बोला, तुम दोन वन्राज की जगा देवराज इंद्र खड़े थे, और उनके पास ही खड़ा था स्वर्ण रत, देवराज इंद्र ने नंदा से कहा, तुमारे और तुमारे बच्छडे के त्याग ने तुम दोनों को बहुत उपर उठा दिया है, ये स्वर्ण रत तुमारे लिए ही है, त तुम दोनों इस पर बैठ जाओ। नंदा अपने बच्छडे के साथ स्वर्ण रत पर बैठ गई। स्वर्ण रत दोनों को लेकर उड़ चला। उपर की ओर स्वर्ग की ओर। कहा जाता है कि नंदा ही स्वर्ग की गाय कामधेनू है जिसे एक रतन कहा जाता है। जो लोग एक दूसरे के प्रती सच्चाई के साथ प्रेमालू होकर त्याग करते हैं वे नंदा की भाती ही गौरव पूर्ण पदप्राप्त करते हैं। कहानी से शिक्षा सच्चा प्रेम बहुत उपर उठा देता है। कहानी समात